इस समय हमारे साथ चर्चा के लिए तीन खास मेहमान जुड़ रहे हैं। स्टूडियो में हमारे साथ अनिल अग्रवाल, एमपी राज्यसभा बीजेपी मौजूद हैं। साथ ही हमारे साथ श्याम सिंह यादव, एमपी लोकसभा बीएसपी। आप दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए। इसके अलावा हमारे साथ Subhomoy Bhattacharjee, consulting editor the Business Standard, वो भी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। तो आप तीनों से फिलहाल हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले मैं अनिल अग्रवाल जी आपसे ही शुरुआत करूंगी। अनिल जी, क्योंकि आप सत्ता पक्ष से हैं और उम्मीदें भी काफी ज्यादा हैं, और इस बीच मैं ये भी बता दूं कि जो शेयर मार्केट है, सुबोमॉय, इसके बारे में भी आपसे करूंगी। कल भी आर्थिक सर्वेक्षण के बाद हमने देखा शेयर मार्केट में किस तरह का उत्साह रहा, और आज भी हम देख रहे हैं कि खुलने के साथ ही शेयर मार्केट जो है वो उत्साह से स्वागत कर रहा है। अनिल अग्रवाल जी, पिछली बार के बजट के बाद इस बार बजट से और ज्यादा उम्मीदें बढ़ गई हैं, तो किस तरह किस तरह की घोषणाओं की उम्मीदें और कौन से ऐसे सेक्टर हैं जिन पर सरकार का फोकस ज्यादा रह सकता है इस बार कोरोना की चुनौती के बीच?
नहीं, देखिए, माननीय प्रधानमंत्री जी के गाइडेंस में जो माननीय वित्त मंत्री जी का बजट होगा, ये निश्चित रूप से ऐसा होगा जिससे देश के युवाओं के लिए रोज़गार बढ़ेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए इसमें मुझे लगता है कि ज़्यादा अलॉटमेंट किया जाएगा, किसान भाइयों के लिए, दलितों के लिए, पिछड़ों के लिए ज़रूर कुछ ना कुछ इसमें ऐसी राहत होगी कि जिससे देश के आम नागरिकों को फ़ायदा हो। और आप देख रहे हैं कोरोना काल होने के बावजूद जो हमारा आर्थिक सर्वेक्षण आया है वो बहुत उत्साहपूर्वक है और जीडीपी का भी जो अनुमान है वो भी बहुत बेहतर आया है, जबकि पूरी दुनिया इस समय आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रही है। तो ये हमारे करिश्माई नेतृत्व का ही एक वो है कि जिससे कि पूरा देश दोबारा से इस महामारी के होने के बावजूद भी हम लोग आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा कर रहे हैं। हमारे जीएसटी कलेक्शंस लगातार बेहतर हो रहे हैं। मार्केट में भी आपने खुद ही बताया कि इसका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट आ रहा है। बैंकिंग सेक्टर्स में भी इसका एक अच्छा पॉजिटिव है और देश की जनता अब इस चीज़ को समझ गई है कि कोरोना के नियमों का पालन करते हुए ही हमको आगे बढ़ना है और उसमें हम काफ़ी हद तक सफल भी हो रहे हैं। और जिस प्रकार से देश में वैक्सीन लगी है, आप देखिए लगभग 170 करोड़ वैक्सीन की डोज लग चुकी हैं और 15 से 18 वर्ष के बच्चों को भी वैक्सीन लगाई जा रही है और इस सब का एक पॉजिटिव इम्पैक्ट निश्चित रूप से है। और फार्मा इंडस्ट्री और हमारी IT industry दोनों बहुत काम कर रही हैं। तो इसमें एक जो माननीय प्रधानमंत्री जी का रहता है कि आपदा में भी अवसर, तो फार्मा इंडस्ट्री के लिए एक बहुत बड़ा अवसर है। और जिस प्रकार से देश में फार्मा इंडस्ट्री ने पाँच-पाँच वैक्सीन दी हैं, ये वास्तव में एक बहुत बड़ा काम हुआ है। मैं इंडस्ट्री के लोगों को, साइंटिस्ट को बहुत-बहुत बधाई भी देना चाहता हूँ कि जिस भारत को लोग समझते थे कि हम लोग बहुत कुछ नहीं कर पाएंगे, मात्र एक अकेला देश है जहाँ इतना काम हुआ।
और फार्मा इंडस्ट्री ने भी बहुत अच्छा इसमें किया है। इस सब का इम्पैक्ट आएगा। और सरकार जिस प्रकार से गरीबों की सेवा कर रही है, निरंतर गरीब भाई बहनों को फूड दिया जा रहा है, राशन दिया जा रहा है, निःशुल्क वैक्सीन दी जा रही है और बहुत सारी सुविधाएं दी जा रही हैं, स्टार्टअप्स को फाइनेंस बेटर किया जा रहा है, तो निश्चित रूप से इसका इम्पैक्ट होता है।
जी। जी।
और जब ये एक विशेष सर्किल है, एक तरफ जब अच्छा होना शुरू होता है तो सारी चीज़ें अच्छी होती हैं, टैक्स कलेक्शन बेटर होता है, उससे हम सोशल वेलफेयर स्कीम बेटर कर सकते हैं, लोगों की जेब में पैसा आता है।
हम्म। ठीक
तो ये एक विशेष सर्किल है जो मुझे लगता है माननीय मोदी जी के आने के बाद इस पे बढ़ोतरी हुई है और लोगों को इसका फ़ायदा हो रहा है।
ठीक ठीक है श्याम जी,
Yeah, please go on.
ठीक है श्याम जी, budget आ रहा है और जो हालात, जो परिस्थितियां, जो आर्थिक सर्वेक्षण ने तस्वीर दिखाई है वो भी अब हम हमारे सामने है। कौन-कौन से ऐसे मुद्दे, ऐसे पहलू हैं जो आप देखना चाहते हैं इस बार budget में?
हमारे सांसद साथी ने एक शब्द प्रयोग किया, करिश्माई नेतृत्व। तो एक तो मैं साफ साफ कह दूं, एक करिश्माई नेतृत्व तो कतई दूर दूर तक नहीं लगता है। आप देखिए आज के हालात में जो बेरोजगारी का रेट है वो सबसे चरम सीमा पर है, सबसे ज़्यादा है। और ये वादा करते थे कि दो करोड़ रोजगार हम देंगे, हर साल देंगे, लेकिन अभी इतने सालों में भी दो करोड़ क्या शायद दो लाख भी रोजगार नहीं दे पाए। ये जितनी चीज़ें कहते हैं, संसद में भी कहते हैं, संसद के बाहर कहते हैं, सब वेग कहते हैं कि हमने ज़्यादा कर दिया, हमने इतना कर दिया, लेकिन वो आंकड़े के आधार पर नहीं करते हैं। That is not supported by any statistical data. और आप देखते हैं कि आंकड़ों में तोड़ मरोड़ करने के लिए अभी दो साल पहले जो नेशनल स्टेटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन के डीजी थे और एक और ऑफिसर थे, उनको बहुत दबाव दिया गया कि आप आंकड़ों को इस तरह से पेश करिए, और उन्होंने उसे इनकार कर दिया और इनकार करने के बाद उनको इस्तीफा दे करके बाहर जाना पड़ा। तो ये आंकड़ों को तोड़ मरोड़ करके पेश करते हैं, इसमें तो कहीं से भी छिपा हुआ नहीं है कि बेरोजगारी अपने चरम सीमा पर है। आज तक ये ये नहीं बता पाए कि कहाँ किस ऑर्गेनाइजेशन में कितनी संख्या में रोजगार दिया। ये तो कहते हैं कि बहुत ज़्यादा दे दिया, बहुत ज़्यादा दे दिया। एक बार पार्लियामेंट में मुझे याद है कि इन्होंने एक संख्या भी बताई थी, लेकिन जब सांसदों ने इस चीज़ के लिए घेरा कि कहाँ कितना दे दिया, कितना रोजगार किस डिपार्टमेंट में, तो वो उसको बताने से वो भाग गए। फिर ये तो रहा बेरोजगारी का। आप लोग देख रहे हैं कि इन्फ्लेशन इज गोइंग हाई, कितना इन्फ्लेशन है जो काम काज जो हमारे निम्न वर्ग आय के लोग हैं उनके घरेलू जो budget है उसको मीट करने में कितना प्रभाव डालता है, कितना असर करता है। Inflation is also all time high. अब इनका जो budget डेफिसिट है वो जितना डिक्लेयर किया था उससे भी ऊपर जाने की उम्मीद है। ये एलआईसी को बेच करके इनकी उम्मीद थी कि 3 लाख करोड़ रुपया उससे आने की उम्मीद है, जिसको, जिससे budget डेफिसिट कुछ कम होगी। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस फाइनेंशियल ईयर में वो एलआईसी को बेच पाने में कामयाब होंगे।
हम्म,
अब पेट्रोल और डीजल की कीमतों के बारे में देख लीजिए, पूरा देश सारी
ठीक है,
Right.
दुनिया जानती है।
यानी आप कह रहे हैं महंगाई और रोजगार, ये दो मोर्चों
Right.
आ, आ,
पर आप, आप देखना चाहेंगे कि किस तरह के कदमों का जिक्र होता है budget में।
नहीं, अभी तो
फिलहाल
Right.
मुझे, अभी तो मुझे और
ठीक है, आप श्याम जी दो मिनट में आते हैं आपके पास, दो मिनट में आते हैं।
We will just come back to you. So we are also joined with, uh, Mr. Sunil Kant Munjal. He's, uh, the chairman of, uh, Hero Corporate Services. Many thanks, uh, Mr. Munjal, for joining us. Uh, sir, we have seen, uh, that the, say these are not the usual times. We, we have been into the pandemic times the last 2 years. And one of the major area of the interest of this government has been stress on the, the indigenous manufacturing, the indigenous sector, Atmanirbhar Bharat. Now, going at, or rather assessing, uh, uh, the economic survey, what stimulus or the boost do you see for that particular facet, sir?
So as you know, uh, the, while the overall economy has started looking up, which is, which is very encouraging, but we do know that it's a mixed bag right now. There are some sectors looking quite good, but some suffering quite, quite badly still, partially due to COVID, partially due to external other reasons. So I think there is, there is a need right now for us to expand the PLI scheme, especially since you talked of manufacturing. Uh, expansion of PLI across many more sectors would be very, very helpful. Uh, for the government to be able to continue to spend on infrastructure, I think is very critical and important, and allow additional private sector investment to crowd in. The government will have to carry some of the load additionally this year as well. Therefore, it also needs to create, uh, additional, uh, headroom for itself to be able to spend. Uh, whether it comes from divestments, whether it comes from monetization, whether it comes from more efficient tax collections rather than ra- raising tax rates, uh, I think there's a whole variety of things that need to happen. At the same time, we have to also ensure that those left behind, partially due to COVID, but otherwise, are also fully covered. The government, I have to say, the last few years has done a pretty good job in, in that respect. But there is some heavy lifting to do because we have taken a very hard knock, uh, both due to COVID and due to global circumstances.
Well, that's right. Uh, many thanks, sir, for your remarks here. We also joined with Mr. Vineet Agrawal, uh, President ASSOCHAM. Sir, your first up reaction to the economic survey, and I'm having a very broad-based question here. What are the general expectations that you're having from this budget, sir?
Thank you for having me. I think the general expectation is that uh, the transparency that the budget had brought about last year, the, the Honorable uh, Finance Minister, I think that should definitely continue. Uh, remember, we are coming off from a very, very challenging year, and uh, what was last year versus this year is a big difference. Uh, we've been able to uh, manage the pandemic uh, decently well. We've got a high degree of vaccination. So the expectations are also high that uh, we are able to now uh, use this momentum to accelerate and become part of uh, the global supply chains that we've been envisioning. There is a lot of potential uh, for our country to get into that uh, space. Uh, there is a major shift that's happening globally. So the expectation would be broadly that investment into infrastructure, we know that has a trickle-down effect of almost two to three times. So if that continues and it accelerates, it will not only help in uh, assisting the manufacturing sector because it helps in uh, the ease of doing business or reducing mm-hmm. logistics cost. Uh, other than that, the investment into health, uh, which should continue because there is a pandemic that's still on and it we might have other waves that might come about. And the last but most importantly is education. Because in the last two years, a lot of people have been, uh, a lot of children have been away from education. And this would be a good time to reinvest and actually put down more money towards this investment of uh, in, into education.
Well, uh, there we have uh, Mr. Vineet Agrawal. Many thanks, uh, sir, for your opening remarks. So we also joined with uh, Shubhamoy Bhattacharjee. Sir, uh, you know, starting up with the various sectors here, let's let's emphasize on the one sector of the infrastructure, and of course, in that the urban infrastructure. Where do you see the stimulus or the push for urban infrastructure going in this budget? We have seen that there is there has been a rapid urbanization, there is a stress on urbanization, there is a master plan, but certain urban areas, or to say, in, in, in larger sphere, we see the urban areas are still wanting of, of the infrastructural development. Shubhamoy.
See, um, urban areas, <clears throat> the government, central government that is, has uh, just before this budget, for instance, announced a very major scheme, which was the uh, allocation of about 5,400 buses, electric powered, for five cities in India. The tenders have already gone out. It's probably the biggest ever tender for bus supplies in cities. So there are those sort of things that are coming in. But having said that, Urban governance is largely a municipal problem. It is a state level problem. States and the municipalities have to ensure that they are able to step up the accelerator in terms of putting in facilities that you are so rightly saying. All our cities today, we, for instance, yesterday the economic survey came up with the list of startups across India, and you can mm-hmm. see it's spread across India. Now, all of those startups, when we are talking of them as employment generators, they have to be getting facilities of bringing in people to those cities, managing uh, them, getting the uh, getting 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 support from the municipality, and those have to be done by the state governments. So I would say more than the center, it is the state government's responsibility to ensure that there is a healthy competition among the cities to grow and to welcome more and more people coming in. The pandemic, for instance, showed us how what a strong role cities play in terms of providing employment wherever mm-hmm. in India. So that's a, that's a very significant thing. So, so, so urban governance is, is certainly very big. I would expect the finance minister to be making, uh, <clears throat> I mean, uh, I mean, showing her interest in that area.
Right.
But I would say that that is something which city, the states and the cities have to be very strongly attuned to, to be able to able to handle that sort of a pressure. Yeah.
Munjal sir, मैं थोड़ा सा आपसे ये भी समझना चाहूँगी, जब हम ऑटोमोबाइल सेक्टर की बात करते हैं तो हम जानते हैं कि पिछले जो दो दशक रहे हैं वो उतने ज़्यादा अच्छे नहीं रहे हैं सेक्टर के लिए, और अगर हम देखें तो इस सेक्टर का योगदान जो कुल जीडीपी है उसमें करीब करीब साढ़े सात फीसदी का रहा है। अब जिस तरह से हम ऑनलाइन बिक्री देख रहे हैं और डिजिटलीकरण की जब हम बात करते हैं उसकी कितनी ज़रूरत आपको लग रही है, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को लेकर अब जो नई मांग एक तरह से अब सामने आ रही है उसको लेकर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो कितना मजबूत किए जाने की ज़रूरत है, तो बदलते दौर के साथ जो इस सेक्टर की ज़रूरतें हैं उसे लेकर बजट में किस तरह की संभावनाएं आपको दिख रही हैं?
देखिए, ये जो ऑटोमोटिव सेक्टर है ये इकोनॉमी का एक बहुत बड़ा हिस्सा भी है और इसके अंदर बहुत बड़ा मल्टीप्लायर भी होता है।
हम्म,
मल्टीप्लायर है कि जब एक फैक्ट्री लगती है ऑटोमोटिव की, उसके चलते हुए कई सैकड़ों फैक्ट्रियां और लगती हैं और लाखों जॉब्स क्रिएट होते हैं, चाहे वो एंसिलरीज हों, सप्लायर्स हों, सर्विस प्रोवाइडर्स हों, डीलर्स हों, वर्कशॉप्स हों।
बिल्कुल।
तो इसलिए इस तरह की एक्टिविटी प्लस ये सोशल नीड है हमारी नेशन की और दुनिया की, इसलिए जरूरी है कि इस एक्टिविटी को हम और बढ़ाएं, क्योंकि इसके कारण सारी इकोनॉमी चल पड़ती है। और आप जैसा आपने कहा कि इसके लिए चेंज भी जरूरी है। अभी इलेक्ट्रिक व्हीकल की तरफ जब सारी दुनिया चल रही है तो इंडिया भी उसी स्पीड पे चलेगा। तो ये ट्रांसफॉर्मेशन तो ज़रूरी है और डिजिटलाइजेशन जो आपने कही वो ओवरऑल इकोनॉमी में और हर इकोनॉमिक एक्टिविटी में ease of use, ease of service availability और हायर एफिशिएंसी के लिए जरूरी चाहिए। तो इसलिए इस सेक्टर के लिए और इसकी प्रोविजन जो है, खासकर जो इसके साथ में बहुत सारी स्मॉल इंडस्ट्री जुड़ी है, बहुत सारे सेमी स्किल्ड जॉब जुड़े हैं, तो इसके लिए जो छोटी इंडस्ट्री है उनके लिए availability of funds both through the NBFC sector and through better cleaner bank balance sheet, हम उस डायरेक्शन में ऑलरेडी जा रहे हैं। तो इन चीजों को एनहांस करने की जरूरत है ताकि ओवरऑल जो इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट है इकोनॉमी के ऊपर वो हमारे को पूरी इकोनॉमी को और जॉब क्रिएशन को और अर्निंग्स और इनकम को फायदा करे।
बिल्कुल, और दीपशिखा सिकरवार भी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं इस समय। Rajat, senior editor the Economic Times.
Well, well, there we have uh, Miss uh, Deepshikha Sikarwar here as well. Deepshikha, uh, stressing on the education sector, especially like as we have seen during pandemic times, the gears of education has changed. Of course, like the access to education remains one question. So where do you see budget giving stimulus to that sector?
So, you know, we've seen pandemics brought about uh, a dramatic change in the way the education is delivered uh, at every level, uh, you know, even in schools or even in higher colleges and so on and so forth, uh, because children are unable to go to colleges and schools so far.
Right. Mm-hmm.
So that digital intervention has come about in the delivery of education. Now, uh, while, uh, you know, uh, states have a large role here, but uh, in terms of center, uh, center's role, we do expect the budget to sort of bring about some kind of uh, support measures uh, to uh, support, you know, this whole digital intervention which has sort of come about, how this can be taken forward. Another aspect, you know, which has been highlighted uh, by the industry uh, again and again is, you know, on the skilling side. So while, you know, students are coming out, but they are not really employable. So how do you sort of bring about that intervention in skilling?
Hmm.
So you marry both education and skilling uh, per se. So uh, it is expected that there could be some changes in the apprenticeship scheme and also uh, some initiatives on the skilling side as well, maybe a new program or uh, some new scheme is expected.
Hmm.
So those kind of interventions, uh, we believe that the budget could be unveiling today.
That, that's really important sector, and that, that's really important aspect of education as well. Preeti?
बिल्कुल, और एजुकेशन की बात को हम आगे बढ़ाएंगे अपने मेहमानों के साथ।
Mm-hmm.
उससे पहले विनीत जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। विनीत जी, मैं थोड़ा सा रियल स्टेट सेक्टर को लेकर, ख़ासतौर से हाउसिंग को लेकर आपका कमेंट भी चाहूँगी। इसमें हम देखें तो जो ये सेक्टर है वो भी जो जीडीपी में अपना रोल है वो काफ़ी अहम निभा सकता है। और एक्सपर्ट्स कहते हैं कि जो कोविड का टाइम रहा है इस दौरान लोगों ने अपने घर का जो महत्व है उसको और ज़्यादा समझा है। और हमने देखा है कि सरकार ने स्टैम्प ड्यूटी में कटौती की अगर हम बात करें, सबसे कम होम लोन दरों की बात करें, तो इस तरह के कुछ फायदे दिए हैं। अब जो budget है उसमें रियल एस्टेट सेक्टर को जो समर्थन देना है वो सपोर्ट कितना आगे जारी रहेगा और अभी कितनी उम्मीद और किस तरह की ज़रूरतें हैं इस सेक्टर की इस दौरान?
पैंडेमिक के दौरान जैसे आपने सही कहा कि घरों का महत्व बहुत ज़्यादा बढ़ गया है और लोग चाहते हैं कि वो घर पे रहे या वर्क फ्रॉम होम जो कॉन्सेप्ट चालू हुआ है उससे काफ़ी इम्पैक्ट पड़ रहा है हाउसिंग सेक्टर पे और जो डिमांड है हाउसिंग सेक्टर पे वो काफ़ी बढ़ गया है। आपने देखा जब ये सेकेंड वेव और थर्ड वेव के बीच में जो एक कई बड़े शहरों में, कई शहरों में काफ़ी बहुत डिमांड क्रिएट हुआ फॉर हाउसिंग सेक्टर के लिए, और ये जो है लगता है आगे भी कंटिन्यू होगा क्योंकि ये जो हाइब्रिड मॉडल है वर्किंग का, जिसमें कुछ टाइम हम ऑफिस में हैं, कुछ टाइम हम घर पे हैं, इससे ज़रूर एक चेंज आएगा और एक डिमांड आएगा कि हम अपने घर क्या थोड़ा सा और बड़ा हो सकता है, क्या एक उसमें एक ऑफिस एरिया भी हो सकता है। तो इसके अलावा जो medium middle class and above middle class है, वहाँ भी डिमांड फॉर हाउसिंग का भी देख रहे हैं कि ग्रोथ। तो इस budget में ये एक एक्सपेक्टेशन जरूर है कि जो डिडक्शन मिलता है हाउसिंग लोन पर, जो इंटरेस्ट का सेविंग मिलता है, क्या वो डिडक्शन बढ़ाया जा सकता है, क्या वो डिडक्शन डबल किया जा सकता है। इससे लोगों को प्रॉम्प्ट होंगे, वो सोचेंगे कि हाँ हम और हाउसिंग खुद खरीद सके, लोन ले सके। और लोन भी आजकल इंटरेस्ट रेट हम जैसे जानते हैं कि एकदम बॉटम लेवल पर है, तो ये एक अच्छा अपॉर्चुनिटी है एक सेक्टर को भी का ग्रोथ करवाने का, साथ में एक कंजम्पशन की तरफ पुश करने का कि हम लोन लेकर के एक घर ले और हम उसको आगे अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं।
We're also joined with uh, Mr. Arun T. Ramchandani. He is chair on FICCI Committee on Defense and Executive Vice President of Defense and Aerospace. Many thanks, uh, Mr. Ramchandani, for joining us. Uh, well, we have seen uh, last two years, I'm just once again sort of, you know, touching upon the aspect of the indigenous manufacturing sector. Defense sector, or, or to say the defense industry, industry has been on the emphasis of the government. So where do you see this budget giving boost to that sector, especially when we're looking for increasing or enhancing our exporting capacity, sir?
Uh, thank you. So, uh, if you look at it, defense spend is an imperative for the government.
Right.
And, uh, while that, uh, you know, puts pressure on the finance minister to allocate enough budget for the defense, it also provides an opportunity to boost the domestic industry. Uh, defense capital expenditure, we see that the modernization requirements of the defense services would push for an increase in capital expenditure. And, uh, you know, typically in the past, a lot of the capital expenditure went towards import of defense equipment, which the government has made a conscious effort to change. The focus on indigenization, the focus on the domestic industry is growing. In the current year, we expect that over 60% of the government spend in, uh, on defense capital goods would, uh, be from the domestic industry. And I expect this to grow. The government has made a commitment of about 15% growth year on year on the domestic, uh, production.
Hmm.
And, uh, that would scale up the industry. It would also enable India to be more self-reliant, because in a critical sector like defense, we have to build the capabilities in-house.
Right.
What that calls for is a greater, uh, impetus on R&D and maybe tax incentives for R&D spend. It, uh, may be production-linked incentives for scaling up defense manufacturing, incentives for the medium and small industries that form the tier 2 base of defense production. So I think the opportunities are plenty. The, uh, government's focus on indigenization, Atmanirbharta, uh, I think is more than a slogan for the defense industry and, uh, presents a lot of opportunities for the finance minister to create a positive trickle-down effect in the economy while boosting our, uh, national security.
Well, that's, that's right, Preeti. And so that's, that's really important aspect of any budget, and especially for any country, to, to have enhanced spending on the defense sector, and more so when we're planning to increase our exports and going for the indigenous manufacturing. Preeti.
और एक बार फिर से जो मैन्युफैक्चरिंग और उद्योग जगत की हमने बात की है, एक बार फिर से मैं शिक्षा की तरफ वापस जाऊंगी। एजुकेशन को लेकर जब हम बात कर रहे थे अनिल अग्रवाल जी, क्योंकि ये एक ऐसा क्षेत्र है जिसने आ, मैं कहूँ कि बिल्कुल ही तस्वीर पलट दी है इस पेंडेमिक के दौरान। कैसे हमने देखा कि घर से जो पढ़ाई है वो हो रही है, ऑनलाइन पढ़ाई किस तरह से बढ़ी है, और इसने जो गैप है एक तरह से गांव और शहरों का वो भी हमारे सामने रखा है कि कैसे गांव में पढ़ाई प्रभावित रही है और जिनके पास सुविधाएं हैं वो पढ़ाई अपनी अच्छी तरह से जारी रख पाए हैं। तो एजुकेशन को लेकर, शिक्षा को लेकर आपको क्या लग रहा है इस बार budget क्या पूरी तरह से एक अलग तस्वीर हमारे सामने पेश कर सकता है?
निश्चित रूप से माननीय प्रधानमंत्री जी ने शिक्षा को अपने शीर्ष एजेंडे में रखा है और आप देखिए कि जो इतने दिनों से पेंडिंग था, नई शिक्षा नीति भी लागू की गई है और ये पूरी दुनिया के सामने एक कोविड में चैलेंज था, लेकिन हिंदुस्तान में जिस प्रकार से स्कूल्स में, कॉलेजेस ने उसको जारी किया है ऑनलाइन के माध्यम से, ये वास्तव में एक बहुत बड़ा अचीवमेंट है। और सरकारों ने भी, स्पेशली राज्य सरकारों ने, मैं उत्तर प्रदेश से आता हूँ, बच्चों को लैपटॉप्स दिए गए हैं, टैबलेट्स दिए गए हैं और उनके माध्यम से सारी स्कूली पढ़ाई हुई है। मैं खुद चूँकि एजुकेशन में हूँ तो मैं जानता हूँ थोड़ा दिक्कत ज़रूर है और सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम बच्चों के सामने आई है, स्कूल गोइंग में जो बहुत सारी चीज़ें हैं बच्चे सीखते हैं, शेयरिंग है, एटमॉस्फेयर है, वो सबसे ज़्यादा उन्होंने मिस किया है। सिलेबस से ज़्यादा उन्होंने जो बाकी सब टीचिंग्स हैं वो उन्होंने मिस की हैं। लेकिन नई शिक्षा नीति आने से बहुत सारी चीज़ों में सुधार हुआ है और मुझे लगता है कि जो नई शिक्षा नीति का जो मुख्य उद्देश्य है वो रोजगारी है। Skilling is the main focus जो नई शिक्षा नीति में है। नहीं, अभी तक प्रॉब्लम ये आती थी कि हमारे जो यूथ है, जैसा कि हमेशा चर्चा में भी आता है कि वो डिग्री तो ले लेते हैं लेकिन स्किलिंग नहीं हो पाती उनकी और जो वो एम्प्लॉयबल नहीं हो पाते। अभी एक हमारे इंडस्ट्री के साथी ने भी ये कहा, तो उस पर भी हम लोग फोकस दे रहे हैं और नेचुरली पेंडेमिक के पीरियड में वो चीज़ हम लोगों ने मिस की है, लेकिन definitely we are going to improve this. और इस बजट में शिक्षा का बहुत महत्वपूर्ण एक, मुझे लगता है बजट में एक पार्ट होगा और आने वाले समय में निश्चित रूप से नई शिक्षा नीति जब पूरी तरह से लागू हो जाएगी तो उसका बहुत फ़ायदा देश के युवाओं को होगा।
ठीक
और हम समझते हैं कि शिक्षा के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी प्रतिबद्ध हैं कि किस प्रकार से देश के युवाओं को शिक्षित किया जाए, उनको एम्प्लॉयबल बनाया जाए।
ठीक है, बिल्कुल। और इसके बाद श्याम जी आपके पास आऊंगी, लेकिन इससे पहले अब आधे घंटे से भी कम का वक्त है, बजट पेश होने वाला है। आ, मेरे दो सहयोगी जुड़े हुए हैं, सूरज मोहन झा और कृति मिश्रा, संसद भवन परिसर से। सूरज, पहले आपके पास आऊंगी, क्या अब क्या हलचल है, क्या सरगर्मियां हैं, कैबिनेट की मंजूरी की जो प्रक्रिया है क्या वो पूरी हो गई है बजट को लेकर? सूरज, आप अगर मुझे सुन पा रहे हैं तो मैं समझना चाहूंगी इस समय क्या चल रहा है, किस तरह की सरगर्मियां हैं, जो कैबिनेट की मंजूरी ली जाती है बजट को संसद में पेश करने से पहले, वो प्रक्रिया पूरी हो चुकी है? हम कोशिश करेंगे एक बार फिर वहाँ जो अपडेट है संसद में वो आप तक पहुंचाने को लेकर।
जी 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 श्याम जी बताइए बताइए।
उनको टाइम दिया तो मुझे भी बता दिया।
इसके पहले ये कहा जा रहा था ना दस बजकर दस मिनट का समय था लगभग कि इस दौरान होगा, और हमने तस्वीरें भी बताइए।
देखिए, I, I, I will be very happy if GDP goes high. I will be very happy if uh, the nation flourishes. I, I'm from opposition. Don't, don't think that everything I criticize. I, I, I will be very happy. But before education, we must go to the most basic, most fundamental sector of the country, mm-hmm. like agriculture, mm. which is the base of the country. Agriculture is the base of the country. I must say, since last so many years, when this party is in power, the, the quantum of agriculture, if, if you count in terms of quantum, so in GDP is, is share is increasing. But if you count it year by year percentage wise, it is stagnant, rather it is going down, first thing.
Mm-hmm. Okay.
And you know the condition of the farmers in this country. I need not say too much, too many things here. You, you, you are seeing and you have seen. Secondly, in education, as compared to other countries, we are not spending that much percentage in education, which education should be. And similarly, in the health sector, mm-hmm. if you leave apart the expenses allocated differently, separately for the COVID, we, we are nowhere. No, uh, in health sector, we are not spending that much percentage of the budget amount which should be there. These, you know, agriculture, education and health, these are three very broad and basic sectors of the economy and for the development of the nation. So I hope unless you put emphasis on these basic sectors, you, you, you are not going to do much.
Subhomoy, Shyam ji जो बात कह रहे हैं आपने सुनी है, और हम अगर देखें तो कृषि और ग्रामीण विकास जो दो बातें वो उस समय कह रहे हैं, मंशा जो सरकार की रही है वो अपने लक्ष्य तय करने की बात रही हो, चाहे वो 2022 में किसानों की आमदनी दुगनी करने की बात रही हो, ग्रामीण विकास को लेकर बात कही रही हो, आवास योजना की बात करें, पानी की बात करें, बिजली के कनेक्शन की बात करें, शिक्षा की बात करें, सरकार की मंशा जो रही है वो हमने देखी है, साफ रही है, साफ नीयत से जो योजनाएं हैं वो लागू की गई हैं और बजट में भी उसको लेकर हम बड़ी घोषणाएं देते हैं। इस बीच जो विपक्ष के जो सुझाव हैं उन्हें लेकर आप क्या कहेंगे कि क्योंकि जब सत्र शुरू हुआ हमने देखा प्रधानमंत्री ने कहा कि एक अच्छे इंटेंशन के साथ चर्चा होनी चाहिए और तमाम चीजों पर चर्चा संसद के अंदर भी होगी। कुल मिलाकर ये जो स्थितियां हैं उसे लेकर आप बजट की घोषणाओं को कैसे देखते हैं कि हर एक को खुश एक साथ नहीं किया जा सकता, लेकिन मंशा को हम कैसे समझेंगे?
और मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम ये अच्छी तरह समझें कि पिछले दो साल का कोविड का वार पीस टाइम में किसी भी अर्थव्यवस्था के लिए, और सिर्फ भारत ही नहीं <clears throat> दुनिया के करीब हर देश में <clears throat> ये सबसे बड़ा डिसरप्शन रहा है। इस डिसरप्शन को तैयार, इस डिसरप्शन को,
ठीक है श्याम जी, आप भी रखिएगा अपनी बात, आप आप भी रखिएगा एक बार
Ji.
इस डिसरप्शन से निकलने में सबसे पहले जो तरी, जो कदम आजमाने चाहिए वो इस बारी बजट में हमारी लक्ष्य होने चाहिए।
उनको बात
बहुत सारे सेक्टर्स के बहुत सारे मांगे होंगे, लेकिन रिपेयर ऑफ द इकोनॉमी <clears throat> यानी कि सेफ्टी नेट सबसे गरीबों का जो क्रम शुरू हो गया, जो क्रम चल रहा था जिसका आपने जिक्र किया, जैसे अन्य योजना <clears throat> का इंश्योरेंस योजना, मेडिकल हेल्थ इंश्योरेंस, ये सब चीज़ें, इन पर पैसे देना। दूसरी बात है इंफ्रास्ट्रक्चर में जो ज़रूरत है उस पर खर्च करना, ये दोनों ही बजट का सबसे बड़ा लक्ष्य है। और मेरा, मैं करीब एब्सोल्युटली सर्टेन हूँ कि इसी पे ही खर्च ज़्यादा होंगे और वो होना ही चाहिए, क्योंकि ये रिकंस्ट्रक्शन का टाइम है। बाकी बहुत सारी चीज़ों पे खर्च करने का या प्रावधान करने का समय आएगा, लेकिन अभी 2022 में ये एक ऐसा मोड़ है जो भारतीय अर्थव्यवस्था में कभी भी नहीं आया था। और इस चीज़ को अगर हम समझ के चले तो फिर हम बजट को समझ सकते हैं, क्योंकि ये कोई ग्रैंड स्टैंडिंग यानी कि हमने इसमें इतने पैसे दे दिए और इसमें बहुत इजाफा हो गया, इसका समय अभी नहीं है। भारत के हर सौ रुपये में से चालीस रुपया ब्याज पर खर्च हो रहा है। टैक्स जीडीपी रेशियो सिर्फ दस परसेंट है, यानी कि खर्च और <clears throat> रिसीट्स में बहुत बड़ा अंतर है, और इसके बीच में कोविड का वार। तो ये चीज़ को समझ करके <clears throat> हमें पूरे खर्च के जो पूरे प्रणाली है, पूरे जो सिस्टम्स है, पूरे जो पैटर्न है, उसको समझना पड़ेगा। इसलिए किस सेक्टर को कितना छोटा सा बड़ा मिला, वो उससे भी ज़्यादा ये जो लार्जर पिक्चर है, जो वो चीज़ को देखना बहुत ज़रूरी है। और ये पूरा बजट का ये कोई <clears throat> मतलब इसमें कोई स्कीम्स वगैरह उसके हिसाब से अगर ना देखा जाए, ये रिपेयर जॉब कितना किस हद तक इसको पूरा किया जा रहा है, किस तरफ इकोनॉमी को आगे लिया जाएगा, वही इस बारी का सबसे बड़ा लक्ष्य रहेगा और उसी पर मैं विचार करूंगा।
ठीक है, ठीक ठीक है। एक छोटा सा अपडेट हम संसद भवन परिसर से ले लेते हैं। रजत, श्याम जी आएंगे आपके पास।
Sure.
सूरज मोहन झा हमारे सहयोगी जुड़े हुए। सूरज, बताइए हमें, अभी कैबिनेट की मीटिंग खत्म हो गई है, फिलहाल क्या सरगर्मियां हैं, क्या अपडेट है वहां से?
बिल्कुल प्रीति, अगर हम बजट की बात करें इस साल के तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन अपना चौथा budget आज लोकसभा में पेश करने जा रही हैं और जो परंपरा रही है budget को की कॉपी के साथ राष्ट्रपति के साथ से मुलाकात की जाती है, वो अपने दोनों एमओएस के साथ उन्होंने राष्ट्रपति जी से मुलाकात की। उसके बाद हमने देखा संसद भवन परिसर में कैबिनेट की बैठक हुई जिसमें प्रधानमंत्री खुद मौजूद थे। वहां पर budget को कैबिनेट ने अपनी मंजूरी दी है। इसके बाद अब जब लोकसभा बैठेगा तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन अपना चौथा budget लोकसभा में पेश करेंगी। जिस तरह से हमने आर्थिक सर्वेक्षण देखा था प्रीति, उसमें जिस तरह बताया गया है एक लार्ज स्केल पर जो वैक्सीनेशन हुआ है और तमाम योजनाएं जो चली हैं उससे बाजार में आर्थिक जगत में एक सकारात्मक बदलाव आ रहा है और उस वजह से इस बार सकल घरेलू उत्पाद आठ से साढ़े आठ फीसदी रह सकता है। जिस तरह से आर्थिक सर्वेक्षण ने बताया है कि कृषि क्षेत्र में जो महामारी रही, कोरोना महामारी, उसका प्रभाव बहुत ही कम रहा है, तो उसके भी परिणाम उसके उसको लेकर हमें योजनाएं और जो कुछ घोषणाएं हैं वो इस budget में देखने को मिल सकती हैं।
Right, right. ठीक, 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 सूरज मोहन जी।
सेवा क्षेत्र में हमने देखा है कोरोना का सबसे ज्यादा प्रभाव रहा है।
जी, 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 सूरज मोहन, thank you.
तो
हम हम आपके पास फिर से आएंगे। We are we are still joined with Deepshikha Sikarwar. Uh, Deepshikha, you know, uh, uh, we are just uh, 18 minutes away from the budget speech. I have a very straight question to you. Consumer spending, what stimulus is required to enhance, to increase, to give boost to consumer spending? Because that happens to be the nerve center of any economy, especially the developing economy. Deepshikha.
So, uh, you know, uh, we've seen, and the all-round expectation is that, you know, the government would unveil some steps to support demand, uh, which is needed because if we want the private sector investment to come in, uh, we need that demand to be supported going forward.
Mm-hmm.
Uh, but what kind of measures can we expect, uh, uh, whether the government would like to sort of, uh, you know, do something, some tinkering bit on the income tax side to ensure that, you know, uh, the tax-paying population, the taxpayers, they have some more money in their hands, or whether they would enhance, uh, you know, the support programs that, uh, you know, support uh, people in, in the rural hinterland, uh, programs like MNREG that can also be huge demand supporting programs.
Right, right,
So, but these, these two areas, while we don't, we're not sure whether there is any much room for the government to, you know, uh, really raise income tax exemption limits. There could be some minor tinkering that is expected, uh, but huge support for the social sector programs, which directly sort of hand out money or put money in the hands of people, which also sort of support consumption and demand uh, in the long run.
right.
Expectations that are likely, uh, likely out in the budget.
Well, that's what uh, the consumer spending as, as it is. It's really an important facet of any economy, and we are joined with our colleague Kriti Mishra from the Parliament. Kriti, I know you, you have squeezed in a little bit of time before you rush in to the, uh, to the chamber. Now, what about the government spending? What are the expectations on that count? Kriti.
Well, Rajat, uh, this was an unprecedented crisis, a very difficult one for the global policy makers. Uh, the repeated waves of the mutating virus, global supply chain disruptions, and also travel restrictions. And of course, uh, the fluctuation in the oil prices that we saw. And India was no exception. And as you know, that the government meticulously adopted a very calibrated strategy. Well, the economic survey talks about the barbell strategy. What is that? Well, safety net, a bouquet of safety nets that provides cushion to the most vulnerable section of the society. Look at the growth projections, 8 to 8.5% in 2022-23. This is in line with most of the multinational institutions, whether World Bank, Asian Development Bank, even IMF says that India would be the fastest growing economy for the next three years. So that is the kind of hope that we have. Look at the other projections. Agriculture, 3.9%, industrial growth, 11.8%, services sector, 8.2%. Even the capital market, 89,000 crore was raised with 75 IPOs. Otherwise, the fiscal space, uh, the revenue receipt grew 67% year on year. Even uh, the gross tax revenue was 50% higher. So that gives us hope. So probably this budget will strike a balance of being fiscally prudent as well as creating jobs, and the focus could be on infrastructure. This still remains to be seen uh, whether the finance minister will tinker with the interest rates. But of course, there are uh, expectations on the exemption limit. So this is a very good cycle. As you know, disposable income gives way to more consumption, spending, saving.
Right, right.
That gives way to investment and capital formation. So that is the hope from this uh, budget, which is going to provide the economic vaccination to this country. Over to you, Rajat.
Well, that's what Kriti, thanks. We leave you there. We have a long day ahead. We keep coming back to you, back to our studio guest, uh, Mr. Anil Agrawal and Shyam Singh Yadav. Preeti?
Shyam ji, आप अपनी बात कहना चाह रहे थे।
जी, मैं केवल बहुत संक्षिप्त में, मुझे जल्दी जाना है, एक लाइन में अपनी बात कह के जाता हूँ।
जी बिल्कुल सर।
जैसे सरकार ये जो कोविड है ना, इसको ढाल बना के इसके पीछे शेल्टर कर रही, शेल्टर छिप छिपना चाहती है।
नहीं, ऐसा नहीं।
और लर्नेड जो मेरे अभी आपने एक्सपर्ट बुलाए थे, so called they must be neutral observer, neutral commentators, वो भी उसकी बात को सपोर्ट कर रहे हैं।
जी।
मुझे बड़ा अफसोस के साथ करना पड़ रहा है। फरवरी 2020 का जो बजट था, मेरी तरफ से उनसे पूछेगा, मैं चला जाऊंगा कि मैंने पार्लियामेंट में बजट पे बोला है, दिखाया था ईयर वाइज ईयर वाइज कैसे जीडीपी घट रहा है। कोविड तो आपका उस समय आया ना, जनवरी में पहला केस डिटेक्ट हुआ एंड ट्वेंटी थर्ड मार्च को लॉकडाउन लगा था ना, और हम फरवरी में बजट पे बोल रहे थे, मैंने दिखाया है कि कैसे ईयर बाय ईयर ये जीडीपी घट रहा है, ये उससे पूछेगा और आप भी बाद में देख लीजिएगा। तो this is all मतलब फॉल्स मतलब स्टेटमेंट्स I must say कि कोविड के पीछे आपका तो पहले ही नहीं संभाला जा रहा था बजट, आपका तो ईयर बाय ईयर पहले, और मैंने ऐसे बजट बोलते हुए मैंने कहा था जीडीपी ऐसे ऐसे ऊपर जैसे कोई चीज आकाश में जो गिर रही है ना, like that it is sliding down.
Anil ji,
फरवरी 2020 से पहले I I have to reach parliament.
हाँ ठीक है जी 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 Shyam ji बहुत बहुत शुक्रिया आपका, लेकिन इस पर अनिल जी का कमेंट जरूर लूंगी कि
I I हाँ नमस्कार, इसको
नमस्कार
श्याम जी की जो चिंताएं हैं वो बिल्कुल अनिल जी से ही जवाब ले लेते हैं।
इसको क्लैरिफाई कर लीजिएगा मेरे।
अनिल जी बताइए, भले ही कहा जा रहा हो कि जीडीपी ग्रोथ रेट 9.2 प्रतिशत 2021-22 में रहेगा, साढ़े आठ फीसदी का अनुमान हो, तमाम देशों को हम पीछे पछाड़ रहे हो, लेकिन श्याम जी ने जो बात कही है जीडीपी को लेकर उस पर क्या जवाब देंगे आप?
नहीं देखिए, उनकी कुछ अपनी पार्टी के प्रति, चूँकि वो अपोजिशन के सांसद हैं, उनको कुछ अपनी बात उसी सेंस में कहनी पड़ेगी। लेकिन पूरी दुनिया के सामने कोविड एक चैलेंज है और श्याम सिंह जी ने तो यहाँ तक कह दिया कि कोविड एक ढाल है, तो मुझे तो उनका स्टेटमेंट सुन के बड़ा आश्चर्य भी हुआ और बड़ा दुख भी हुआ। आज पूरी दुनिया के सामने जो विश्व के सबसे बड़े देश हैं, सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएं हैं, वो कोविड के कारण परेशान हैं और हिंदुस्तान भी उससे अछूता नहीं रहा है। और, और उसके बावजूद जो देश के नागरिकों ने सरकार के सपोर्ट से जो इकोनॉमी को इम्प्रूव करने का जो एक काम किया है, ये निश्चित रूप से सरकार और जनता, जो हमारे इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो हमारे एजुकेशनिस्ट हैं, जो हमारे फार्मर्स हैं, वो सबके सब बधाई के पात्र हैं। और मैं श्याम सिंह जी ने जिस तरह से पूरे के पूरे जो आंकड़े आए हैं उन्हीं को झुटला दिया है और कहा जीडीपी इस तरह से गिर रही है, मैं उनकी बात से सहमत नहीं हूँ। और मैं क्या कहूँ उनकी बात पे, मुझे एक लगता है कि एक सांसद को, जो कि अब लगभग तीन वर्ष उनको होने जा रहे हैं, उनको इस प्रकार के स्टेटमेंट से बचना चाहिए और उनको फैक्ट के साथ बात करनी चाहिए।
अनिल जी, मेरा एक आपसे सवाल है। जहाँ तक कि आप जानते हैं सरकार का जो है एक तरह से स्ट्रेस रहा है आत्मनिर्भर भारत को लेके, किन किन बिंदुओं पे ये आपको जो ये कदम है आत्मनिर्भरता और ख़ास कर की जो हमारी जो स्वायत्त एक मैन्युफैक्चरिंग है, जो प्रोडक्शन है, उसमें किन बिंदुओं पे आपको जो है इजाफा दिख रहा है या फिर जो है उसमें आपको चैलेंजेस दिख रहे हैं?
नहीं देखिए, पूरा का पूरा जो माननीय प्रधानमंत्री जी का फोकस है मैन्युफैक्चरिंग में, वो पूरा का पूरा ये है कि आत्मनिर्भर भारत में हिंदुस्तान में सब चीज़ों का मैन्युफैक्चर हो और उसकी ओर हम बढ़ भी रहे हैं। जैसे डिफेंस सेक्टर, जहां हमको चाइना और पाकिस्तान और बहुत सारी देशों से चैलेंज मिलते हैं, हमको निश्चित रूप से अपना डिफेंस जो है वो इम्प्रूव करना पड़ेगा। अब भारत ने धीरे-धीरे सारे भी जो इक्विपमेंट्स हैं, मिसाइल्स हैं, वो सब अपने लेवल पे बना रहे हैं। जो टेक्नोलॉजी हमने दूसरे देशों से ली भी है, उसमें भी हमारे जितने भी एम ओ यूज़ हुए हैं उनमें एक इम्पॉर्टेंट पार्ट ये है कि वो टेक्नोलॉजी हमको ट्रांसफ़र करेंगे और धीरे-धीरे स्टेप बाय स्टेप हम वो मैन्युफैक्चरिंग अपने कंट्री में करेंगे। तो डिफेंस एक बहुत बड़ा सेक्टर है। भी आप देखिए बहुत सारी जगह हम डिफेंस में एक्सपोर्ट भी करने लगे हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं, इनसे हमारा आत्मनिर्भर भारत का जहां संकल्प पूरा होता है, युवाओं को रोजगार मिलेगा, इंडस्ट्री के लिए एक चांस होगा।
हम्म।
तो ये सारी की सारी चीज़ें इंटरकनेक्टेड हैं और माननीय प्रधानमंत्री जी का जो संकल्प है वो पूरा इसी प्रकार से होगा और निश्चित
जी।
Right.
रूप से भारत की जीडीपी भी बढ़ेगी, लोगों की जब स्पेंडिंग पावर भी बढ़ेगी और हर चीज़ बेहतर होगी इससे।
ठीक है। एक और खास मेहमान हमारे साथ जुड़े हुए हैं, V R Sharma, को चेयरमैन फिक्की स्टील कमेटी। वी आर शर्मा, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में जुड़ने के लिए आपका। आप कुछ ही चंद मिनट ही बचे हैं बजट आने में और जाहिर तौर पर जब हम उद्योग जगत की बात करते हैं, मेक इन इंडिया की बात करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग बढ़ाने की बात करते हैं, तो जो उद्योग जगत है उस पर सबकी निगाहें होती हैं और उद्योग जगत भी बजट से अपनी तरह की उम्मीदें करता है। तमाम hurdles ease of doing business को लेकर या फिर हम कहें मैन्युफैक्चरिंग को लेकर लगातार सरकार दूर करने की कोशिश करती रही है। इस बार और कितने कदम आगे बढ़ते आप देखना चाहते हैं?
हम सरकार का भी धन्यवाद करना चाहेंगे कि पिछले दो साल के अंदर काफी कुछ ऐसे प्रयास किए गए हैं जिसकी वजह से ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो है उसको एक मान्यता मिली है। दूसरा, जो पीएलआई स्कीम भारत सरकार ने मेटल इंडस्ट्रीज के लिए और बाकी जो स्पेशलिटी प्रोडक्ट्स के लिए लॉन्च की है, उससे एक सिग्नल दिया है भारत सरकार ने कि हम लोग प्रो इंडस्ट्री हैं और हमें अपना मैन्युफैक्चरिंग बेस को बढ़ाना है। भारत के लिए बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। जैसे कि अभी मैं पहले जो गेस्ट हैं हमारे उनको सुन रहा था कि डिफेंस सेक्टर में भी हमने काफ़ी कुछ काम किया है, तो भारत के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है आज कि जो चाइना से इंडस्ट्रीज बाहर आ रही हैं और एक ग्लोबल सेटअप के अंदर जो मैन्युफैक्चरिंग बेस बढ़ने जा रहा है, उसका मैक्सिमम जो फायदा है वो भारत उठा सकता है और हमको उठाना चाहिए। हमारे पास ज्योग्राफिकली बहुत कुछ है, लेकिन हमारे को कुछ एक ऐसे सजेशंस हमारे हैं जो कि हम टाइम टाइम पर देते रहे हैं कि hydrogen generation, green energy, hydro electric power plants, इनके ऊपर सरकार को थोड़ा और ध्यान देना पड़ेगा। इसी प्रकार से जो हमारे वर्कर्स हैं, जो हमारी मैन पावर है, उसको हम, हमें उनका स्किल सेट करना पड़ेगा। जब उनको हम स्किल सेट करेंगे और उनको स्किल्ड वर्कर बनाएंगे तभी हमारी आउटपुट बढ़ पाएगी, हमारी क्षमता बढ़ पाएगी।
तीसरा पॉइंट हमारा इसके अंदर ये है कि हम बार बार बोलते रहे हैं और भारत सरकार को हमने सजेशन दिया है कि एक भारत एक इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ होना चाहिए। पूरे भारत में एक ही बिजली की दर होगी तो पूरे भारत की एक जो ग्रोथ है वो एक इंक्लूसिव ग्रोथ होगी, पूरे भारत के अंदर ग्रोथ होगी। अभी क्या है, किसी स्टेट के अंदर पंद्रह रुपए प्रति यूनिट बिजली है, किसी में पाँच रुपए है, किसी में दस रुपए है, किसी में बारह रुपया है।
Right, right,
तो उसकी वजह से जो ग्रोथ है, इंडस्ट्रियल ग्रोथ, वो एक पर्टिकुलर फ्लक्स में होकर सीमित हो जाती है, एक पर्टिकुलर सिटीज में ही होकर सीमित हो जाती है। तो उसको हमारे को डिसेंट्रलाइज करने के लिए पूरे भारत के अंदर एक इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ करना पड़ेगा। और तीसरा पॉइंट, फोर्थ पॉइंट जो इसके अंदर मेजर है, आज भारत सरकार ने पिछले तीन महीने से बहुत चेष्टा करके बहुत अच्छा काम किया है कि कोयले की जो है वो कमी नहीं होने दी और जितने थर्मल पावर प्लांट्स हैं उनके ऊपर पावर प्लांट्स में कोयला की उपलब्धि करवाई, जिसकी वजह से ब्लैकआउट की सिचुएशन नहीं हुई। यहाँ पे हम ये सुझाव देते हैं कि कोयले को ट्रांसपोर्ट करना ही नहीं चाहिए, हमारे को बिजली को ट्रांसपोर्ट करना चाहिए।
right, sir. Right, right.
हमारे को जो बिजली है वो जो कोल के पिट हेड हैं वहां पे बिजली बनानी चाहिए। एक पॉइंट मैं सर्विस क्लास के लिए जरूर बताना चाहूंगा।
Well, well, Mr. Sharma, we are, we are sorry.
आज जो सर्विस
We, uh, the time is short with us, but many thanks uh, for, for your remarks here. Certainly, we will keep coming back to you. Uh, Shubhamoy Bhattacharjee, just a closing remark, just continuing on what Mr. Sharma said. Now, the sector, steel sector, to say off, what stimulus this sector particularly require? Cuts in the import duty. Also, we have seen this sector is mired with increasing raw material cost. Shubhamoy, closing remarks.
Yes, uh, steel obviously, but uh, we have been doing rather well last year thanks to some of the supply disruptions. But I think the best thing that should happen for this sector and for most sectors is that the supply disruptions that's happening across the world, they come to an ease. You know, the container for uh, supply, for instance, of course, steel doesn't need that, <coughs> uh, across globally has actually uh, is not rising.
Mm-hmm.
So essentially, consistency in government policies uh, uh, for the steel producers, it's obviously they would want uh, that the government keeps them supporting them with higher import duties, but the downstream uh, steel users, they would want that the import duty should not be that high. So it's a very tricky uh, sort of a uh, space there for companies, uh, depending on wha-, what their product line is. But essentially, again, as I said, the industrial sector with the we'll be interested in seeing, for instance, what the government's next thought is on PLI, production linked incentives. You know, these are the sort of major steps that the government has taken to push Atmanirbhar Bharat, and, and we would want to see a bit, uh, more traction or uh, uh, discussion on these sort of issues. Yeah.
ठीक है, और, और, और इस समय हम दीपशिखा सिकरवार से भी कमेंट लेंगे। दीपशिखा, क्योंकि नजरें बजट के पहले शेयर मार्केट पर भी लगातार होती हैं, जैसे मैंने पहले भी जिक्र किया था, कल भी जो शेयर मार्केट ने एक तरह से उछाल देखा गया और आज एक बड़ा उछाल हम देख रहे हैं फिलहाल शेयर मार्केट में, तो इसे इसे कैसे समझा जाए?
Uh, मेरा ख्याल है कि जो इंडिकेशन कल इकोनॉमिक सर्वे ने दिया कि uh, ऐसी आशा की जा रही है कि सरकार के पास एक तो फिस्कल रूम है कैपिटल एक्सपेंडिचर को बढ़ाने के लिए, तो मार्केट्स जो है इस ही इंडिकेशन को समझ रहे हैं कि फिस्कल टाइटनिंग जो है एकदम से नहीं होगी, सरकार अभी ग्रोथ को सपोर्ट करने के लिए ही मेजर्स उठाएगी और कैपिटल एक्सपेंडिचर में ज्यादा फोकस रहेगा। तो आप देख रहे हैं कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर स्टॉक्स हैं वो काफी अच्छा उन्होंने कल भी परफॉर्म किया था, आज भी जो है उनमें बढ़ोतरी दिखाई दे रही है। तो और दूसरा जो मार्केट जो सिग्नल ले रहे हैं, हो सकता है कि capital taxation, capital gains tax के ढांचे में कुछ उसको सिंप्लीफाई किया जाए, उसमें कुछ बदलाव आए, तो थोड़ी राहत भी शायद।
बिल्कुल बिल्कुल दीपिका, माफ कीजिएगा आपको ये रोक रही हूँ क्योंकि अब हमें सीधा रुख करना पड़ेगा, सीधा संसद की कार्रवाई अब 11 बजे से शुरू होनी है। आपका दीपिका बहुत बहुत शुक्रिया, शुभमय आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस चर्चा में बातचीत में शामिल होने के लिए। और फिलहाल आइए, ठीक 11 बजे संसद की कार्रवाई शुरू हो रही है। आज आम बजट 2022-23 पेश किया जाएगा। सीधा प्रसारण संसद से थोड़ी देर में।